बच्चों, आपने कॉमिक्स पढ़ी है? तो कॉमिक्स आपको पढ़ना चाहिए, क्योंकि कॉमिक्स के माध्यम से, चित्रों के माध्यम से कहानी का वर्णन होता है। तो आपकी बुक में एक स्टोरी दी गई है, Gopal and the hilsa fish, Gopal और हिल्सा मछली। बच्चों, आपको मालूम है भारत का एक राज्य है पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल में जो मुख्य भोजन है वो फिश करी और चावल होता है। वहां पे एक बार एक राजा हुए और उस राज्य में जब hilsa-fish का सीजन आया तो पूरे राज्य के लोग हिल्सा मछली के बारे में बात करते थे, बात कर रहे थे, क्योंकि हिल्सा मछली खाने में बहुत टेस्टी होती है। तो राजा को ये बहुत नागवार गुजर रहा था कि एक मछली को लेकर लोग इतनी बात कर रहे हैं। राजा के दरबार में भी सारे दरबारी हिल्सा मछली के बारे में बात कर रहे थे कि हिल्सा मछली कितनी टेस्टी है, कितने किलो की है, क्या वेट है। तो राजा इन चीजों से उब गए और राजा ने अपने दरबारियों से कहा कि यदि जनता और दरबारी यानी कोर्टियर, क्या कोई और टॉपिक नहीं है हिल्सा मछली के अलावा बात करने के लिए? तो उनका एक दरबारी था Gopal. Gopal को यह माना जाता था कि यह बहुत इंटेलिजेंट हैं। राजा ने Gopal को कहा कि तुम कुछ ऐसा करो जिससे राज्य की जनता और कोर्टियर दरबारी हिल्सा मछली के अलावा कुछ और बात करें। तो Gopal ने कहा ठीक है महाराज। इसके बाद Gopal सुबह सुबह अपनी दाढ़ी बनाए, आधी दाढ़ी बनाए और आधी छोड़ दिए, यानी हाफ सेव। उनकी पत्नी ने देखा तो बोली कि ये आप कैसा रूप ग्रहण कर रहे हैं। और फिर Gopal ने शैबी ड्रेस यानी खराब कपड़े पहन लिए भिखारियों वाले, और ऐसा करके वो मार्केट की तरफ चले। मार्केट में तो उनको देख करके लोग आश्चर्य कर रहे थे, क्योंकि Gopal एक दरबारी थे, राजा के दरबार के। लोगों को बड़ा अजीब लगा। Gopal मार्केट में गए, हिल्सा मछली खरीदे। मार्केट में भी लोग इनको पहचान गए और हिल्सा मछली इन्होंने उठाया और राज दरबार की तरफ रवाना हो गए।
जब वे महल के पास पहुँचे तो जो सुरक्षा कर्मी थे, गार्ड थे, वो इनको अंदर घुसने से मना कर दिए इनके ऐसे ड्रेस को देखकर। राजा ये सब जान करके फिर बाहर की तरफ आए। उन्होंने पूछा Gopal से, Gopal ये तुमने कैसा रूप बना लिया है, ये सब क्या है? तो Gopal ने बताया, महाराज मैं Gopal हूँ, आपने ही कहा था कि इस राज्य में लोग हिलसा मछली के अलावा कोई और बात नहीं कर सकते क्या? देखिए मैं आपके सामने हिलसा मछली लेकर खड़ा हूँ, लेकिन आप हिलसा मछली के बारे में नहीं पूछ रहे, कोई दरबारी हिलसा मछली के बारे में नहीं पूछ रहा, बल्कि वे मेरे ड्रेस के बारे में और मेरे हाफ सेव के बारे में, आधी कटी हुई दाढ़ी के बारे में पूछ रहे हैं। राजा इस तरह से बहुत कन्विंस हो गए। Gopal की बुद्धि का लोहा राजा मान गए कि जिस राज्य में सभी लोग हिलसा मछली के बारे में बात कर रहे थे, अब वे लोग Gopal के बारे में बात कर रहे थे। राजा इससे बहुत खुश हो गए और Gopal को उचित इनाम दिया। राजा ने Gopal इनाम पाए और Gopal के बुद्धि की चर्चा दूर दूर तक हुई, यहाँ तक कि उनके दरबारी भी Gopal से बुद्धि का लोहा मान गए। बच्चों, यदि आपके पास बुद्धि है तो आप उस कुछ भी कर सकते हैं। अपने बुद्धि का उपयोग करके आप बहुत आगे बढ़ सकते हैं और किसी भी कठिनाई का चुनौतीपूर्वक सामना कर सकते हैं। Gopal ने बहुत चतुराई से राज्य की जनता का ध्यान, राजा का ध्यान और कोर्टियर्स यानी दरबारियों का ध्यान हिलसा मछली से हटा दिया और अब उनका ध्यान अपने ऊपर केंद्रित कर दिया अपनी बुद्धि से, चतुराई से।